हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब ठीक होंगे। बहुत बच्चों की कमेंट सेक्शन में ये प्रॉब्लम फेस कर रहे थे, लिख रहे थे कि सर हमें अब law समझ तो आने लगा है, बट उसको हम एग्जाम पर्पस के लिए कैसे याद रखें वो समझ नहीं आ रहा है। एक बारी अगर आप वो बता देते तो बहुत हेल्प हो जाती। तो जैसा आपने मांगा बेटा वैसा ही हुआ, मैं आ गया आज वीडियो लेके how to memorise law. ठीक है, बेसिक से आपको बताऊंगा कि भैया कैसे आपको law पढ़ना स्टार्ट करना है, कितने आपको रिवीजन्स करने हैं, किस तरह से फ्लो रहेगा स्टडी का, वो सारी चीजें बच्चों मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये हमारे क्राइम मास्टर गोगो और ये हमारे क्राइम मास्टर डोगो, इनको तो आप जानते होंगे, हमारे लेक्चर वन में मैंने इंट्रोड्यूस किया था। तो क्राइम मास्टर डोगो कह रहे हैं गोगो को कि भैया ये law कैसे याद करें, मुझे law याद नहीं होता है, प्लीज बताओ ना। तो भैया गोगो ने कहा रुक, तुझे आज सब बता देता हूं, ऐसा बताऊंगा कि तू हमेशा law को याद रखेगा। तो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यार ये हैंग हो गया, तो स्टार्ट करते हैं। देखिए ये हैं बेटा आप प्यारा विद्यार्थी, करेक्ट। आप अब law पढ़ना चाहते हैं, करेक्ट, law पढ़ना चाहते हैं, लेकिन आपको नहीं समझ आता कि उसको पढ़ना किस फ्लो में है, कैसे पढ़ना है। तो पहले हम वो समझ लेते हैं। सबसे पहले मेरे बच्चा, आप जब स्टडी मटेरियल से law पढ़ेंगे तो आपकी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है अंडरस्टैंडिंग ऑफ द प्रोविजंस कि law में क्या लिखा है। यानी आप शुरू से ही पढ़ते उसे रटने मत चले जाना कि भैया आज रट लूंगा पहला चैप्टर, दूसरा रट लूंगा, ना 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 ना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी मेरे बच्चा, अंडरस्टैंडिंग ऑफ प्रोविजंस, कि law में क्या बातें लिखी हुई हैं। और जो बुक पढ़कर, स्टडी मटेरियल पढ़कर ये बात नहीं समझ पाते हैं क्योंकि वहां पे कठिन कठिन शब्दों का यूज करा गया है, उनके लिए हमने One Shot videos ऑलरेडी हमारे चैनल पे आ रहे हैं। तो अगर सपोज आपको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में प्रॉब्लम आ रही है तो आप वो One Shot देखेंगे और फिर अगर आप पढ़ेंगे तो आपको एकदम समझ आने लगेगा कि भैया बुक में क्या लिखा हुआ है। ये हो गई आपकी पहली बात, ये पहली सीढ़ी आपने चढ़ ली। उसके बाद सेकंड सीढ़ी आप चढ़ेंगे। सेकंड सीढ़ी पे क्या होगा, अंडरस्टैंडिंग ऑफ केस लॉज। यहां पे जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट केस लॉज हैं, जो भी आपके एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं, वो सबकी अंडरस्टैंडिंग आपको होनी चाहिए। अंडरस्टैंडिंग का मेरा मतलब यहां पे है कि फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए, क्वेश्चन ऑफ law क्या हुआ था, क्या प्रॉब्लम क्रिएट हुई थी और फिर कोर्ट ने उसका क्या सॉल्यूशन दिया, क्या इंटरप्रिटेशन दिया, बस इतना आपको पता होना चाहिए। जब आपको इन दोनों की अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई, यानी मैं मान रहा हूं कि आपको क्लियर हो चुका है। क्या क्लियर हो चुका है? Law क्लियर हो चुका है जो आप पढ़ने बैठे थे, अंडरस्टैंडिंग आपको पूरी आ गई। अब चलते हैं, जब अंडरस्टैंडिंग दोनों चीजों की आ गई, उसके बाद याद करने वाले फेज में हम लोग जाएंगे, ठीक है। अब बच्चा मेरे से बार-बार पूछता है सर सेक्शन नंबर सारे याद करने हैं क्या, सर इतना सारा कंटेंट है पूरी बुक रट्टा मार के जानी है क्या इंस्टीट्यूट की, कैसे करें सर, क्या चीज याद रखनी है, क्या चीज हम खुद की लैंग्वेज में लिख सकते हैं या हम सब कुछ ही खुद की लैंग्वेज में लिख सकते हैं। ये सारे सवालों का अब आपको जवाब मिलेगा। सबसे पहली चीज जो आपकी किताब में डेफिनेशंस दी हुई हैं बेटा, डेफिनेशन दी हुई है वो आपको लर्न करनी है, उसको आप खुद की लैंग्वेज में नहीं लिख सकते, law एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, क्योंकि जब law ने किसी चीज का मतलब आपको बताया है तो वो डॉट टू डॉट वैसा ही आपकी कॉपी में दिखना चाहिए, यानी एग्जैक्ट। तो सबसे पहली चीज क्या, डेफिनेशंस एग्जैक्ट लर्न करनी है। फिर कई क्वेश्चन आपके बेटा हेडिंग्स वाले होते हैं, कैसे होते हैं, हेडिंग्स वाले, जिसमें मल्टीपल हेडिंग्स होती हैं, उसमें आपको हेडिंग्स भी एग्जैक्ट लर्न करनी है, उसमें हम हेडिंग्स में भी हेरफेर नहीं करेंगे, हमें वो लर्न करनी। सर लर्न कैसे करनी है मैं बताऊंगा, बट पहले आप ये समझ लो कि क्या चीज एग्जैक्ट लर्न करनी है और कहां पर ओन लैंग्वेज चल जाएगी, है ना। तो डेफिनेशन याद हो गई, हेडिंग्स याद हो गई। इसके बाद हेडिंग्स के अंदर का जो पैराग्राफ वाला मैटर होता है उसका क्या करेंगे बेटा, वो आप ओन लैंग्वेज में लिख सकते हैं, करेक्ट, वो आप ओन लैंग्वेज में लिख सकते हैं, और उसमें ध्यान रखना लेकिन ओन लैंग्वेज में लिखते हुए कि law के legal लैंग्वेज वाले कीवर्ड्स उसमें आने चाहिए, और आपने अपने आंसर में उनको अंडरलाइन करना भी जरूरत है, किस चीज का, legal वर्ड्स का जो आप यूज कर रहे हैं, ठीक है। तो आपके जो आंसर की सुंदरता है वो एकदम बढ़ जाएगी, खूबसूरत लगेगा आपका आंसर जब उसमें, हो सकता है आपकी खुद की लैंग्वेज में हेडिंग का आंसर हो, लेकिन जब आपने कीवर्ड्स यूज करें तो आपकी सुंदरता बढ़ जाएगी आंसर की, ठीक है। अब ये सब आपका हो गया, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग हो गई, हेडिंग याद हो गई, डेफिनेशन याद हो गई, अंदर का मैटर समझता तो था ही, अपनी लैंग्वेज में लिख दिया, लेकिन legal वर्ड्स उसमें यूज करें। यहां तक होने के बाद जो बच्चा यहां तक पहुंच गया है ना, उसके बाद आपको अगर सेक्शन नंबर याद करने हैं तो आप कर सकते हैं। क्या सर सारे सेक्शन नंबर याद करने हैं क्या? नहीं मेरे बच्चा नहीं, सारे सेक्शन नहीं याद करने, इंपॉर्टेंट सेक्शंस याद करने हैं। सारे सेक्शन याद करोगे तो बेटा ये कंटेंट भूल जाओगे ना जो आपने लर्न किया था। और सबकी कैपेसिटी सेम नहीं होती, हर बच्चा टॉपर थोड़ी होता है, हर बच्चे को सब कुछ याद थोड़ी रहता है, आपको अपनी कैपेसिटी के हिसाब से भी तो देखना पड़ेगा। और मार्क्स जो है ना मेरे बच्चा, वो कंटेंट के हैं कि आपने कंटेंट का आंसर इंटरप्रिटेशन कैसे लिखा है, आंसर कैसे लिखा है। सेक्शन नंबर के ऑब्वियसली आपको एडवांटेज मिलती है, बट जस्ट because आपने सेक्शन नंबर लिखा है इसका मतलब ये नहीं कि आपको मार्क्स मिल जाएंगे। क्लियर है मेरे बच्चा? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर हो गया। तो सेक्शन नंबर की जो प्रायोरिटी है सेक्शन नंबर की जो प्रायोरिटी है वो कहां है, वो जब आप सब कुछ लर्न कर चुके होंगे ना उस चैप्टर का, हेडिंग्स, डेफिनेशन, ओन लैंग्वेज में जैसा भी, उसके बाद आपके पास अगर समय है तो आप सेक्शन नंबर को याद करेंगे। अगर आपने सेक्शन नंबर नहीं भी याद करे, मैं कहता हूं कि कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बस ये वाले कंटेंट में दम होना चाहिए आपका, यानी जो आंसर का फ्लो है वो एकदम बढ़िया होना चाहिए। ठीक है सर, केस law के नाम, क्योंकि केस law की अंडरस्टैंडिंग तो यहां मिल गई थी, बट क्या केस law के नाम भी याद करने पड़ेंगे क्या? केस law के नाम भी याद करने पड़ेंगे क्या? वो तो सबसे ही लास्ट में आएगा, यानी सेक्शन नंबर होने के बाद केस law का नाम आएगा, वो भी इंपॉर्टेंट केस लॉस का, क्योंकि आपकी बुक में बड़े सारे केस लॉस लिखे हुए हैं, लेकिन इंपॉर्टेंट केस लॉस के नाम आप याद कर सकते हैं। I hope आपको पता चल गया होगा पहली चीज क्या याद करनी है, उसके बाद क्या याद करना, मतलब प्रायोरिटी। आप सीधा सेक्शन नंबर याद करोगे, आपको समझा है नहीं law क्या होता है, आपको समझा है नहीं केस law में क्या लिखा है, सेक्शन नंबर याद करके चले गए, पेपर में क्वेश्चन देखा, सेक्शन नंबर लिख दिया, प्रोविजन लिख नहीं पा रहे हो तो मार्क्स मिलेंगे क्या? बिल्कुल नहीं मिलेंगे। तो हमेशा याद रखना, सबसे पहला इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है definition, headings and the matter inside the headings. और ओन लैंग्वेज कहां पे चलेगी मेरे बच्चा? ओन लैंग्वेज कहां पे चलेगी? सिर्फ और सिर्फ जो हेडिंग्स के अंदर की मैटर्स होते हैं उसके अंदर ओन लैंग्वेज चलेगी। हेडिंग्स में बेटा ओन लैंग्वेज मत चलाना, मेरी रिक्वेस्ट है, हेडिंग्स याद कर जाना। सर ये सब तो ठीक है, बट हम याद करना चाहते हैं लेकिन हमें याद नहीं होता, उसके लिए कुछ बताइए ना। ये सब तो हमें भी हो सकता है पता हो, लेकिन उसके लिए बताइए कि याद कैसे करें। तो कोई बात नहीं बेटा, वो भी बताएंगे सर, आए हैं तो सब बता के जाएंगे। So four important tips to memorise law या legal लैंग्वेज ऑफ law, जो आप करना चाहते हैं, जो कीवर्ड्स याद करना चाहते हैं, वो कैसे करेंगे। सबसे पहली बात, जो बच्चा, सबसे पहली बात मेरे बच्चा, जो बच्चा पढ़ते पढ़ते बोर हो जाता है, कई बच्चे मुझे बोलते हैं कि गुरप्रीत सर हम ना law पढ़ना चाहते हैं, हमें सब समझ आ गया, लेकिन जैसे ही हम law पढ़ते हैं हमें वो बोरिंग लगने लगता है, हमें नींद आने लगती है। तो उसके लिए आपको क्या करना है ना, हमेशा law को लाउडली पढ़ना है, ताकि वो शब्द आप बार-बार रिपीट करेंगे तो आपके माइंड में जाएंगे। और अगर आपको नींद आती है तो मेक श्योर आप खड़े होकर पढ़ें, कॉपी लेके खड़े होकर अगर आप पढ़ेंगे ना तो पता है क्या होगा उससे, उससे आप इंगेज रहेंगे, सोएंगे नहीं। अगर आप बैठ के पढ़ेंगे, आप बैठे हुए थे, धीरे धीरे आपकी बुक से आपको नींद आने लगेगी, है ना? यस सर। तो इसीलिए एक तो रीडिंग आउट लाउडली, ताकि आपका एंगेजमेंट बना रहे, और दूसरा जिनको बहुत ही ज्यादा नींद आती है law पढ़ते हुए, वो खड़े होके, ज्यादा स्पेस नहीं चाहिए, बस ऐसे घूमते रहिए और बुक को पढ़ते रहिए, ताकि आप बिल्कुल, ऐसा तो नहीं होगा कि आप ऐसे खड़े खड़े ही गिर गए, है ना, वैसा कभी नहीं होगा। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप जो बच्चा बिल्कुल नहीं करता है भाई साहब, बिल्कुल नहीं करता है, वो क्या करता है, एक बारी उसको पढ़ लेता है। सपोज आपने इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का यूनिट वन पढ़ लिया और उसके बाद उसे चार हफ्ते बाद उठाता है और कहता है अरे कुछ भी तो याद नहीं आ रहा, बिल्कुल ऐसा नहीं करना है। आपको daily cumulative revision of law करना है। क्यूमुलेटिव रिवीजन के लिए मैं ऑलरेडी संजीवनी बूटी स्लाइड्स आपको चार्ट फॉर्म में दे रहा हूं, आप उससे करेंगे तो कम से कम समय में आपका वो रिवीजन हो जाएगा, ठीक है, वो रिवीजन हो जाएगा। और क्यूमुलेटिव रिवीजन जिनको मतलब ही नहीं पता वो बताता हूं क्यूमुलेटिव रिवीजन का मतलब क्या होता है। सपोज आपने पहले टॉपिक वन पढ़ा, ठीक है, टॉपिक वन पढ़ा, उसको आप नेक्स्ट डे रिवाइज करेंगे टॉपिक वन को, आप टॉपिक वन को नेक्स्ट डे रिवाइज करेंगे जब आपने लास्ट डे टॉपिक वन पढ़ा था, और नए दिन आप टॉपिक वन को रिवाइज करने के बाद आप टॉपिक टू पढ़ेंगे, तो उसके अगले दिन आप टॉपिक वन प्लस टॉपिक टू दोनों शॉर्ट में रिवाइज करेंगे। शॉर्ट में, पूरा दोबारा नहीं पढ़ना है। Revision, there is a difference between first time study and revision. अगर आपको फर्स्ट टाइम में एक घंटा लग रहा है यूनिट को पढ़ने में, तो रिवीजन में मैक्सिमम 15 मिनट्स लगने चाहिए। This should be the check कि आप वो एक्चुअली में रिवाइज कर रहे हैं, दोबारा नहीं पढ़ रहे। ओके सर, इसके अलावा भी जो आप कर सकते हैं वो क्या है मेरे बच्चा, डेली राइटिंग। सर आंसर्स की, आंसर्स की नहीं, आंसर में तो टाइम जाता है, वो तो आप एक दो लिखोगे काम चल जाएगा, लेकिन हेडिंग्स की, कि आंसर के अंदर क्या-क्या हेडिंग आने वाली है वो राइट करना, और legal लैंग्वेज यानी आपके इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स की। तो अगर मेरे बच्चा आप ये चीज डेली राइट करोगे, सपोज आज मैंने डिसाइड करा कि यूनिट वन का, यूनिट वन का मैं पूरे हेडिंग्स लिख के देखूंगा कि भैया उसमें क्या-क्या हेडिंग्स है, क्या-क्या पॉइंट्स है, क्या-क्या सब टॉपिक्स है, आपको मैक्सिमम, मैक्सिमम थर्टी मिनट्स लगेंगे, बट थर्टी मिनट्स में आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और ये बिना बुक देखे लिखते हैं हम लोग हेडिंग, बिना बुक देखे हम लिखेंगे तो आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा। और जहां पे आपको हेडिंग याद नहीं आ रही है, इसका मतलब है वो आपको बुक से एक बार रिवाइज करने की जरूरत है कि भैया उन हेडिंग्स में क्या है, ताकि नेक्स्ट डे जब आप उसको लिखें तो दोबारा वो गलती दोबारा आपसे ना हो। और एक और टेक्निक कि भैया ये भी कर लिया, लाउडली रीड करा, तब तो लग रहा है याद हो गया, क्यूमुलेटिव रिवीजन भी कर रहे हैं, लेकिन हेडिंग क्लिक नहीं हो रही, हेडिंग क्लिक नहीं हो रही कि भैया क्या एक बार ही क्लिक हो गई तो सारा लिख दूंगा अंदर का मैटर, बट हेडिंग क्लिक नहीं होती। उसके लिए मेरे बच्चा आपको यूज करने हैं निमोनिक्स। इसको हम आपकी भाषा में मेमोरी टेक्निक भी कहते हैं। कई लोग इसे मेमोरी टेक्निक के नाम से जानते हैं, कई लोग इसे निमोनिक के नाम से जानते हैं, ठीक है। सर ये क्या होता है, मैं एक एग्जांपल के साथ समझाता हूं आपको। निमोनिक्स का एग्जांपल देखो, जैसे आपका एक टॉपिक है फीचर्स ऑफ अ कंपनी, जो बार-बार आपके पेपर में पूछा जाता है कि भैया चार पांच मार्क्स के लिए आएगा, कंपनी के सारे फीचर्स बताओ। तो उसकी मेमोरी टेक्निक बनाई हमने, क्लास। क्या मेमोरी टेक्निक बनाई? क्लास बनाई। तो क्लास से मतलब सी फोर, फिर आप सी से याद करेंगे, सी से क्या है? कॉमन सील, एल से क्या है? लिमिटेड लाइबिलिटी, ए से क्या है? आर्टिफिशियल legal पर्सन, एस से क्या है? सेपरेट legal एंटिटी, और एस से सक्सेशन। सक्सेशन माने कौन सा सक्सेशन? Perpetual succession. तो you can create your own memory techniques to remember the headings, to remember the headings. It will for surely help you in the exams. जिन बच्चों को कॉन्सेप्चुअली समझने के बाद भी हेडिंग्स याद नहीं आते हैं, उनके लिए बेस्ट मेथड होता है कि भैया मेमोरी टेक्निक खुद के बनाओ, कितने भी वाहियात बनाओ कोई दिक्कत की बात नहीं है, वो आपके दिल तक ही रहने वाले हैं, लेकिन आपको एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे। क्योंकि अगर आपको ये हेडिंग याद आ गए ना, इसके अंदर का कंटेंट तो आपको खुद वैसी ओन लैंग्वेज में लिखना है, थोड़े बहुत कीवर्ड्स लगा के, है ना, तो वो आप इजीली कर पाओगे। इसीलिए मेरे बच्चा जो लास्ट टेक्निक थी वो हमारी क्या थी? निमोनिक्स यूज करना। I hope आपको सारे पॉइंट समझ गए होंगे। अगर आपको कोई और भी डाउट है just let me know. Law से रिलेटेड, law से रिलेटेड अब आपको डरने की जरूरत नहीं है ना। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आ रहा है मेरा, जो लेक्चर आने वाला है One Shot लेक्चर, मुझे लगता है कि आपको पसंद आ रहा होगा। बट आपको अगर कुछ भी प्रॉब्लम उनमें भी फेस हो रही है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। Thank you.